नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। और फिर से स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ में। तो देखिए, हमने ले लिया दही। आज हम दही की रेसिपी बनाएंगे क्योंकि अब फ्रेंड्स गर्मियाँ शुरू हो गई हैं, गर्मी काफ़ी होती है दिन में, तो उसमें ये ठंडा ठंडी चीज़ें खाने का बहुत ही अच्छा लगता है। मतलब ठंडी चीज़ें बहुत पसंद आती हैं सबको। तो हम टेस्टी हेल्दी सी ठंडी ठंडी सी रेसिपी बनाएंगे आज, जो कि सबको बहुत पसंद आने वाली है। तो देखिए, हमने ले लिया दही। दही आप अपने हिसाब से ले सकते हैं कि जितना आपको बनाना है उस हिसाब से। तो मुझे जितना बनाना है मैंने उतना ले लिया है, पाँच छः चम्मच दही है। तो उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, ये मेरा घर का जमाया हुआ दही था, काफ़ी अच्छे से जम गया है। ये देखिए, बढ़िया से इसको फेंट लिया है हमने दही को। इसमें पानी हमने फ्रेंड्स बिल्कुल भी नहीं डाला है। और अगर आपको पतला करना है थोड़ा सा तो आप डाल सकते हैं, थोड़ा सा पानी डाल के इसको फेंट लें। और उसके बाद में डाल देंगे इसमें नमक आधी चम्मच। और फ्रेंड्स, ये सबको बहुत पसंद आता है। रोटी चावल के साथ में भी आप खाएं इसको, और अगर तहरी के साथ में, बिरयानी के साथ में, उसमें तो मज़ा ही आ जाता है खाने का। तो सादे नमक के बाद में ये है काला नमक आधी चम्मच। और ये डाल देंगे इसमें चाट मसाला लगभग आधी चम्मच के इतना। आप इन चीज़ों की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब जितना आपको बनाना है उस हिसाब से आप बढ़ा लें, या और कम बनाना है तो कम कर लें। तो ये तीनों चीज़ें हमने डाल के मिक्स कर दी है। और उसके बाद में डाल देंगे इसमें इसका टेस्ट को बढ़ाने के लिए भुना हुआ जीरा। ये जीरे को हमने तवे पे भून लिया था और फिर उसको पीस लिया है। तो इसको डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड, तो इसलिए ज़रूर डालें आप लोग भी। और गर्मियों में खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। आप इसको डेली बनाएं, डेली खाएं, कोई नुकसान भी नहीं करता है और बहुत अच्छा होता है। तो ये देखिए, सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर दिया अच्छे से। अब डाल देंगे इसमें प्याज। एक प्याज लिया था हमने मीडियम साइज़ का, उसको काट लिया है, ना बहुत मोटा ना बहुत पतला, मतलब मीडियम काटा है। और एक हरी मिर्च ले लिया है और ये थोड़ी सी हरी धनिया है। मिर्ची भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा मतलब थोड़ा वैसा तीखा या चटपटा बहुत पसंद है तो दो तीन मिर्ची भी डाल दें आप। और एक आलू है, हमने उबाल के लिया था, उबाल लिया था, फिर उसको ठंडा कर लिया है और छोटा-छोटा सा काट लिया था। तो आप लोग इसको ज़रूर बनाइएगा, बना के ज़रूर देखिएगा कैसा लगता है और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि सबको पसंद आया कि नहीं। वैसे हमारे यहाँ तो सबको बहुत पसंद आता है, सब लोग बहुत मज़े से खाते हैं फ्रेंड्स। तो और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर कमेंट भी करिए और अच्छे अच्छे कमेंट करके मुझे बताइए कि आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। और आप लोग भी ज़रूर से ट्राई करिएगा इस रेसिपी को, बहुत सिंपल है, पाँच मिनट भी नहीं लगता बनने में और बस बन के तैयार हो जाती है। और आप लोग इसको खाइए, बहुत ही टेस्ट आता है खाने में। तो ये देखिए, मिक्स कर दिया हमने सभी चीज़ों को अच्छे से। ये देखिए, इसमें फ्रेंड्स मुझे दही थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने एक चम्मच और दही डाल दिया था इसमें। तो देखिए अब बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। देखिए कितना अच्छा सा लग रहा है। इसको चाहे तो आप वैसे ही खा सकते हैं, मतलब कंप्लीट है ये। और लेकिन इसको थोड़ा और अच्छा बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा तड़का लगा देंगे। तो इधर गैस को हमने जला लिया है, रख देंगे एक चम्मच और उसके बाद में डाल देंगे इसमें हम तेल। तो ये मैंने सरसों का तेल लिया है, आपको अगर रिफाइंड का तड़का लगाना है तो रिफाइंड का भी लगा सकते हैं। तो बस थोड़ा सा ही तेल लिया है। देखिए तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। देखिए तेल गर्म हो गया था तो हमने उसमें डाल दिया है जीरा और एक लाल मिर्च थी उसको मैंने तोड़ के डाल दिया है और थोड़ी सी हींग डाल देंगे, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड, तो ज़रूर डालिए हींग आप लोग। और देखिए बस बिल्कुल तैयार है, पक गया है ये हमारा तड़का। तो इसको हम डाल देंगे अपने रायते के ऊपर। और सभी चीज़ों का बहुत बढ़िया सा टेस्ट आता है फ्रेंड। अगर आप तड़का नहीं लगाना चाहते हैं ना तो आप वैसे भी जैसे हमने सारी चीज़ें मिक्स करके रखी थी वैसे भी इसको खा सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो बस अब इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये देखिए फ्रेंड्स, आप लोग बना के देखिएगा कैसा बना है और सबको पसंद आया कि नहीं ज़रूर बताइएगा मुझे। तो गर्मियों में तो इसको ज़रूर ही बनाइए, टेस्ट के साथ हेल्थ का भी बहुत ख्याल रखता है ये रायता हमारा। तो फ्रेंड्स आप लोग बनाइए, एंजॉय करिए और मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में फिर से।